आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो ट्रांसफॉर्मर मूवी आपने देखी होगी, उसमें डिसेप्टिकॉन्स, मेगाट्रॉन ये सब थे। अब ये नया जो वेरिएंट आया है साउथ अफ्रीका का, साउथ अफ्रीका बॉट्सवाना से, बेल्जियम में कल एक केस मिला। तो भाई इसका नाम जो है वो डब्ल्यू एच ओ ने ओमिक्रॉन रखा हुआ है। बात करते हैं चलिए इसकी। तो डब्ल्यू एच ओ ने कि जो नया corona virus variant of concern है इसको ओमिक्रॉन नाम दिया हुआ है। ठीक है, आप, आप सबको पता है कि यूरोप में हालत बहुत खराब है। यूरोप में ज़्यादातर देश जो हैं वो लॉक, ज़्यादातर क्या सारे ही देश लॉकडाउन में चले गए हैं, या तो स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस है, कानून लाए जा रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि ये ओमिक्रॉन जो है ये डेल्टा वेरिएंट से भी ज़्यादा खतरनाक है, इसीलिए जो देश हैं वो रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं। Stock market across the globe crash हो सकता है, इसीलिए हम देख रहे हैं स्टॉक मार्केट नीचे भी जा रहा है। इसका नाम आपको पता ही है, B dot one one dot five two nine, इसी को ही ओमिक्रॉन बोला है as a variant of concern. हालांकि अभी इस पर रिसर्च होनी और ज्यादा बाकी है। इंडियन साइंटिस्ट ये बोल रहे हैं कि ये लीथल है नहीं है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। जब तक हम इसको पूरी तरीके से एनालाइज नहीं करेंगे, अभी रिसर्च करना बाकी है, मैंने बताया ना। तो जीनोमिक सीक्वेंसिंग चल रही है, जो भी कोविड नाइनटीन से ग्रसित है उनकी जीनोमिक सीक्वेंसिंग की जा रही है। देखा जा रहा है कि भाई डीएनए कैसा है, आरएनए कैसा है, और उसी से पता लगाया जा रहा है कि ये वाला strain है। साउथ अफ्रीका में ये डिस्कवर हुआ था थर्सडे को, ये अनाउंस किया था कि भाई देखो ये नया strain आ गया है। उसके बाद फिर इजराइल और बेल्जियम। अब इजराइल की बात ये है दोस्तों कि इजराइल के कल प्राइम मिनिस्टर नेफ्ताली बेनेट ने यह बोला कि हम on the verge of emergency है। इजराइल एक करोड़ का देश है और इजराइल ऐसा पहला देश था जो फुली वैक्सीनेट हो गया। इजराइल में सबको वैक्सीन लग गई। वहां पे अगर इनके प्रधानमंत्री ये बोल रहे हैं कि भाई इजराइल जो है it is on the verge of emergency, तो आप समझ लीजिए कि कितना खतरनाक होगा। आप फुली वैक्सीनेट हो गए हो उसके बावजूद ये इवेड कर देगा। फिर बॉट्सवाना और हांगकांग, यहां पे भी ये वेरिएंट मिला। डब्ल्यू एच ओ ने बोला है कि सौ genome sequencing of the variant have been reported so far. बड़ी बात यह है कि जो इन्फेक्ट हुए हैं, जो इन्फेक्ट हुए हैं दे वर फुली वैक्सीनेटेड, ये वैक्सीनेट हो गए थे पूरी तरीके से, ये वैक्सीनेट हो गए थे।
अब दोस्तों ये बड़ी खतरनाक बात है, बेल्जियम में इस वेरिएंट का मिलना, अभी तो जीनोमिक सीक्वेंसिंग चल रही है, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे डेल्टा वेरिएंट के साथ हुआ था, वो भारत में जो सेकेंड वेव आई थी वो डेल्टा वेरिएंट की ही वजह से आई थी। मुझे ऐसा लगता है कि ये बेल्जियम में मिल गया है। अभी तो जीनोमिक सीक्वेंसिंग चल रही है, पता नहीं और कितनों को हो, हो सकता है भारत में भी लोग घूम रहे हैं उसको लेके। बेल्जियम में ये मिला और यूरोपियन यूनियन के जो देश है, मतलब यूरोप में देश है, उनके ओपन बॉर्डर्स हैं, आप आराम से जा सकते हो। तो डेफिनेटली ये कारण है कि यूरोप में बहुत तेजी से कोरोना फिर से फैल रहा है, ये नया स्ट्रेन। तो सारे लोग, मतलब सारे नहीं कि many of the infected people जो इन्फेक्ट हुए दे वर फुली वैक्सीनेटेड और उनकी इम्यूनिटी को इसने इवेड कर लिया है। इजराइल तो दोस्तों ऐसा है कि इजराइल तो सबसे पहला देश बना था जो फुली वैक्सीनेट हुआ, प्लस इजराइल ने एक बूस्टर डोज भी दी थी, इजराइल ने एक बूस्टर डोज भी दी थी, यानी कि तीन डोजेस लगी थी, उसके बावजूद इजराइल में ये फैल रहा है। अच्छा, भारत ने, आपको पता ही है कि फ्राइडे को अनाउंस किया कि भाई देखो हम रूटीन इंटरनेशनल एयर सर्विसेज 15 दिसंबर से शुरू करने वाले हैं, हम स्क्रीनिंग करेंगे स्पेशली अफेक्टेड कंट्रीज। मेरे ख्याल में ये बहुत ही बेकार डिसीजन है। आप क्या कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो भाई? बैन करो, हटाओ, कुछ किसी को नहीं लाना है, इंटरनेशनल फ्लाइट ही बैन कर दो। ये क्या है स्क्रीनिंग? स्क्रीनिंग इससे कुछ नहीं होता है, हम सबको पता है स्क्रीनिंग के नाम पे क्या होता है, किस तरीके से होती है, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से तो जब तक सिचुएशन सही ना हो, क्योंकि देखिए भारत में कंडीशन कंट्रोल में है, लेकिन ये आउट ऑफ कंट्रोल कब चली जाएगी आपको नहीं पता चलेगा। फर्स्ट वेव में ये कोई नहीं भूल सकता, फर्स्ट और सेकेंड वेव में भारत में चीजें बाद में आती है, पहले तो यूरोप चाइना में ही आएंगी। तो हेल्थ सेक्रेटरी राजेश भूषण ने यही बोला है कि भाई सीरियस पब्लिक हेल्थ इंप्लीकेशंस है, और वही है कि भाई विजिलेंस इसका बढ़ाइए। तो this variant is a cause of worry, transmissibility इसकी ज्यादा हो सकती है। क्यों? क्योंकि इसमें नंबर ऑफ म्यूटेशंस हुए हैं, बताया जा रहा है कि इसमें काफी ज्यादा, सौ से ज्यादा नहीं, तीस से ज्यादा म्यूटेशंस हो चुके हैं अभी तक, तो री इंफेक्शन का रिस्क ज्यादा है, ये चीज है। तो इसीलिए इसका नाम पड़ा है ओमिक्रॉन। अब वही है कि अभी इसके बारे में ज्यादा तो हमको पता है नहीं, म्यूटेशन तीस से ज्यादा है, दस म्यूटेशन स्पाइक प्रोटीन में, आपको पता ही ना ये स्पाइक प्रोटीन जो है ये कोरोना वायरस का, ये ऐसे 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 कांटे लगे रहते ना, ये होता है स्पाइक प्रोटीन। ये आपके ए सी ई टू रिसेप्टर से चिपक जाता है, ये चाबी होती है, ठीक है। होता क्या है कि आप जैसे वायरस है, ठीक है, ये ड्रॉप्स है और आप हो ये, अब आपने ऐसे सांस ली, अब ये वायरस ड्रॉपलेट्स खांसा या कोई कोई इन्फेक्टेड है, उसने खांसा या उसने मतलब आप उसके पास हो, अब ये वायरस आपके अंदर जाएगा। अभी जैसे ही अंदर जाएगा तो ये आपके लंग्स होते हैं, अरे मैं बहुत घटिया राइटिंग है मेरी, बस आप समझ लेना। लंग्स में होते हैं ऐसे ब्रांचेस में एल्वियोली, ठीक है, एकदम लास्ट में ये लंग्स में आपके ब्रोंक ब्रोंक ये दो ब्रोंकाइटिस होते हैं, और उसके बाद यही ब्रोंकाइटिस में बहुत ब्रांचेस होते हैं, इसको ब्रोंक्यूल्स कहते हैं, और ब्रोंक्यूल्स के आखिरी में होता है एल्वियोली, इसमें होते हैं ACE2 रिसेप्टर्स। अब यहां पे क्या होता है कि जैसे ही वायरस इसमें जाएगा, ये स्पाइक प्रोटीन जो होता है ना, यही ACE2 रिसेप्टर से चिपक जाएगा, यानी कि ये चाबी है और ये ताला है, बस उसके बाद जैसे इस पे चिपकेगा ये सेल होता है और यहाँ पे अपना जेनेटिक मटेरियल छोड़ देगा, सारे सेल इन्फेक्ट हो जाएंगे। इस तरीके से ये काम करता है। तो बताया गया कि स्पाइक प्रोटीन में भी 10 से ज्यादा म्यूटेशन जो है वो हो चुके हैं। विनीता बाल जो इम्यूनोलॉजिस्ट हैं, IISER आईसर से रिलेटेड हैं, उन्होंने बोला है कि ये जो इमरजेंस है वेरिएंट का, it was not an unexpected development. ये पता ही था ये होना ही है भाई, वायरस म्यूटेट करते हैं, कोई नई बात तो है नहीं, लेकिन हमको ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि ये लोगों तक ना पहुंचे, वरना दिक्कत हो जाएगी। अच्छा, गगनदीप कांग ने क्या बोला है? ये बोल रही हैं कि भाई देखो, अगले 2 से 3 हफ्ते बहुत ज्यादा क्रूशियल होने वाले हैं भारत के लिए, बहुत ज्यादा। तो इसीलिए अगले 2 से 2 हफ्ते क्या, पूरा दिसंबर आप समझ लीजिए, ये पूरा दिसंबर भारत के लिए बहुत ज्यादा क्रूशियल होने वाला है। तो सर्विलांस जो है वो हमको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये फैलना शुरू हुआ तो फिर से प्रॉब्लम आ सकती है। तो मेरा ये नया व्लॉगिंग चैनल है यार, ये आप इसको ज़रूर से सब्सक्राइब करो। और अभी मैंने एक नया मैंने नया लैपटॉप लिया तो उसका अनबॉक्सिंग वीडियो डाला है। अच्छा, आज इस, बहुत बच्चों ने बोला था सर सेल शुरू कर दीजिए, तो आज से फिर से हमने सेल शुरू कर दी है। सारे कोर्सेज पे 25% ऑफ है, एक्स्ट्रा 25% ऑफ है। तो आप इन नंबर्स पे कॉल करिए या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। तो ये NCERT, GS course, UPSC शानदार कोर्स हमने बनाए हैं, आप ही के लिए बनाए हैं। UPSC कोर्स में तो हम सबकी पर्सनल गाइडेंस है। Thank you so much.